गुड मॉर्निंग मैं doctor Jainendra Kumar assistant professor department of anthropology J N college Dhurwa से हूँ। आज हम लोग देखेंगे Semester 6 के डी सी थ्री पेपर को। उसमें आज हम लोग देखेंगे महिलाओं की स्थिति। <clears throat> भारतीय समाज में महिलाओं की स्थिति के के संबंध में आज हम लोग चर्चा करेंगे कि भारतीय समाज में महिलाओं की स्थिति क्या है। आज से आज़ादी के सत्तर सालों बाद भी भारत में महिलाओं की स्थिति संतोषजनक नहीं रही है। आधुनिकता के विस्तार के साथ साथ देश में दिन प्रतिदिन बढ़ते महिलाओं के प्रति अपराधों की संख्या चौंकाने वाली है। <clears throat> उन्हें आज भी कई प्रकार के धार्मिक रीति रिवाज, कुरीतियों, रूढ़िवादियों, यौन अपराधों, लैंगिक भेदभाव, घरेलू हिंसा, निम्न जीवन स्तरीय शैली, अशिक्षा, कुपोषण, दहेज उत्पीड़न, कन्या भ्रूण हत्या, सामाजिक असुरक्षा तथा उपेक्षा का शिकार होना पड़ रहा है। हालाँकि पिछले कुछ दशकों में रक्षा और प्रशासन सहित लगभग सभी सरकारी तथा गैर सरकारी क्षेत्रों में महिलाओं की बढ़ती भागीदारी, उनकी स्वायत्तता तथा अधिकारों का कानूनी एवं राजनैतिक संरक्षण, तेज़ी से बदलते सकारात्मक सामाजिक नज़रिए, सुधरते शैक्षणिक स्तर, अंतर्राष्ट्रीय खेल में उनकी प्रतिभा प्रतिभागिता एवं कौशल तथा सिनेमा रचनात्मकता में काफ़ी बदलाव देखने को मिलता है। लेकिन महज ये शुरुआत भर है। जब तक समाज के प्रत्येक वर्ग में महिलाओं को पुरुष के बराबर भागीदारी सुनिश्चित नहीं हो जाती, वे हर प्रकार से शिक्षित, सुरक्षित तथा संरक्षित नहीं हो जाती, तब तक हमारी आज़ादी अधूरी मानी जाएगी। कहा जाता है कि वैदिक युग में स्त्रियों को पुरुषों के बराबर अधिकार प्राप्त था। उन्हें यज्ञों में सम्मिलित होने, वेदों का पाठ करने तथा शिक्षा हासिल करने की आज़ादी थी। ऋग्वेद और उपनिषद अप, अपला, घोषा, मैत्रेयी जैसी कई महिला विशुद्धियों के बारे में जानकारी प्रदान करते हैं। जैसा कि प्राचीन भारत में कहा जाता रहा है, यत्र नार्यस्तु पूज्यन्ते रमन्ते तत्र देवता, अर्थात जहाँ स्त्रियों का सम्मान होता है वहाँ देवता निवास करते हैं। स्मृतियों ने स्त्रियों पर पाबंदी लगाना शुरू किया। यहीं से महिलाओं की स्थिति में गिरावट आना शुरू हो गया। भारत पर इस्लामिक आक्रमण के बाद तो हालत बद से बदतर हो गई। इस समस्या, इस समय पर्दा प्रथा, बाल विवाह, सती प्रथा, जौहर, देवदासी जैसी घृणित धार्मिक रूढ़ियाँ प्रचलन में आई। मध्य युग में भक्ति आंदोलन ने महिलाओं की स्थिति को सुधारने का प्रयास किया। मीराबाई, अक्का, महादेवी, रामी जनाबाई और लालदे ही इन आंदोलन का सफल हिस्सा बन सकी। इसके तुरंत बाद सिख धर्म प्रादुर्भाव हुआ। इनमें भी युद्ध, नेतृत्व एवं धार्मिक प्रबंध समितियों में महिलाओं और पुरुषों को के बराबरी का उपदेश दिए गए। अंग्रेजी शासन ने अपनी तरफ से महिलाओं की स्थिति को सुधारने के कई विशेष प्रयास नहीं किए, लेकिन उन्नीसवीं शताब्दी के मध्य उपजे अनेक धार्मिक सुधारवादी आंदोलनों जैसे ब्रह्म समाज, आर्य समाज, रामकृष्ण मिशन, ईश्वरचंद्र विद्यासागर, ज्योतिबाई फुले, सावित्रीबाई फुले आदि ने अंग्रेजी सरकार सरकार की सहायता से महिलाओं के हित में सती प्रथा का उन्मूलन सहित कई कानूनी प्रावधान प्रास प्रा, पास करवाने में सफलता हासिल की। यूँ तो पहले भी माता तपस्विनी, मैडम काका और सरला देवी जैसी कई क्रांतिकारी महिलाएँ भारत के राष्ट्रीय स्वतंत्रता आंदोलन में सक्रिय थी, किंतु गांधी जी के आह्वान के बाद यह संख्या कई गुना बढ़ गई। आज़ादी के बाद के वर्षों में महिलाओं के लिए समान अधिकार अनुच्छेद चौदह, राज्य सरकार द्वारा कोई भेदभाव नहीं करने अनुच्छेद पंद्रह, अवसरों की समानता अनुच्छेद सोलह, समान कार्य के लिए समान वेतन अनुच्छेद उन्नीस जैसे कई प्रावधान महिलाओं के लिए कानूनी प्रावधान किए गए हैं। नगर पंचायतों में भी महिलाओं के लिए सीट आरक्षित करने का प्रावधान किया गया है ताकि इनकी सामाजिक स्थिति सुधर पाए। विडंबना तो यह है कि इतने सारे कानूनी प्रावधानों के होने के बावजूद देश में महिलाओं पर होने वाले अत्याचारों में कमी होने के बजाय वृद्धि हो रही है। राष्ट्रीय अपराध रिकॉर्ड ब्यूरो ने के अनुसार 2014 में प्रतिदिन 100 महिलाओं का बलात्कार हुआ और तीन सौ चौंसठ महिलाएँ यौन उत्पीड़न का शिकार हुई। इस वर्ष केवल बलात्कार के छत्तीस हज़ार मामले दर्ज किए गए। गृह मंत्रालय भारत सरकार द्वारा जारी जारी आंकड़ों के मुताबिक 2014 से 2016 के बीच में एक लाख से भी ज़्यादा मामला दर्ज किया गया। भारत में के ग्रामीण क्षेत्रों में प्रजनन क्षमता पर नियंत्रण पाने के बहुत कम उपाय प्रयोग किए जाते हैं, जिससे बार बार गर्भाधारण और शारीरिक अक्षमता के चलते कई प्रकार की स्वास्थ्य समस्याएँ देखने को मिलती है। हालाँकि कुछ महिलाएँ इन सभी चुनौतियों से पार कर, पार पाकर विभिन्न क्षेत्रों में देश के सम्माननीय स्तर, स्तरों तक भी पहुँची है, जैसे श्रीमती इंदिरा गांधी, प्रतिभा देवी सिंह पाटिल, सुषमा स्वराज, निर्मला सीतारमन, महादेवी वर्मा, सुभद्रा कुमारी चौहान आदि उल्लेखनीय हैं। भारत जैसे पुरुष प्रधान देश में सत्तर के दशक से महिला सशक्तिकरण शब्द प्रकाश में आया, जिस, जिनमें 1990 के भूमंडलीकरण तथा उदारवाद के बाद विदेश निवेश द्वारा स्थापित गैर सरकारी संगठनों के रूप में अभूतपूर्व तेज़ी आई। इन संगठनों ने भी महिलाओं को जागृत कर उनमें उनके अधिकारों के प्रति चेतना विकसित करने तथा उन्हें सामाजिक आर्थिक रूप से सशक्त बनाने में महती भूमिका अदा की है। स्त्री सुरक्षा और समता में उठाया गया हमारा प्रत्येक कदम किसी न किसी हद तक स्त्रियों की दशा सुधारने में कारगर साबित हो रहा है। इसमें कोई दो राय नहीं है, किंतु सामाजिक सुधार की गति इतनी धीमी है कि इसके यथोचित परिणाम स्पष्ट रूप से सामने नहीं आ पाते। हमें और भी द्रुत गति से इस क्षेत्र में जन जागृति और शिक्षा पहुँचाने का कार्य करने की आवश्यकता है। शिक्षा सभी दोषों से छुटकारा दिलाने का आधारभूत साधन है। एक शिक्षित स्त्री न केवल अपना बल्कि परिवार का तीन पीढ़ियों का कल्याण कर सकती है। इसलिए शिक्षा को केंद्र बनाकर समुचित साधन और कानून का पालन सुनिश्चित करने की दिशा में महिला को बढ़ाया जा सकता है। ज्ञात होता है कि आज़ाद भारत में महिलाएँ दिन प्रतिदिन अपनी लगन, मेहनत एवं सराहनीय कार्यों द्वारा राष्ट्रीय पटल पर अपनी पहचान बनाने में कामयाब हुई है। मौजूदा दौर में महिलाएँ नए भारत के आगाज़ की अहम कड़ी दिख रही है। लंबे अरसे से के अथक परिश्रम के बाद आज भारतीय महिलाएँ समूचे विश्व में अपने पद चिन्ह छोड़ रही है। मुझे कहने प्रधान रूढ़िवादी समाज में महिलाएं निश्चित रूप से आगामी स्वर्णिम भारत के नींव और मजबूत करने का हर संभव प्रयास कर रही है, जो सचमुच काबिल तारीफ़ है। यह ज़रूर है कि कुछ जगह अब भी महिलाएं घर की चार दीवारी में कैद होकर रूढ़िवादी परंपराओं का बोझ ढो रही है। वजह साफ है, पुरुष प्रधान समाज के का महज संकुचित मानसिकता में बंधे होना। जब महिलाओं की शैक्षणिक आंकड़ा को देखते हैं तो यह स्पष्ट होता है कि सामाजिक सबलता हेतु भारत में महिलाओं की साक्षरता दर लगातार बढ़ती जा रही है, परंतु पुरुष साक्षरता दर से अब भी कमी है, कम ही है। लड़कों की तुलना में बहुत कम लड़कियां ही स्कूल में दाखिला लेती हैं और उनमें से कई बीच कई महिलाएं तो अपनी पढ़ाई छोड़ देती है। दूसरी तरफ शहरी भारत में यह आंकड़ा संतोषजनक है। लड़कियां शिक्षा के मामले में लड़कों के लगभग बराबर चल रही है। एक सबल राष्ट्र बनाने के लिए महिलाओं की शिक्षा एवं उनकी सक्रिय भागीदारी अति आवश्यक है। इसलिए हम सबको महिला शिक्षा पर विशेष ध्यान देना चाहिए। श्रम शक्ति की ओर अगर देखा जाए तो महिलाओं का एक बड़ा तबका कामकाजी है। शहरी भारत में महिला श्रमिकों की श्रमिकों की एक बड़ी तादाद मौजूद है। सॉफ्टवेयर उद्योग में तीस फीसदी महिला कर्मचारी है। पारस पारस्परिक एवं कार्यस्थल के मामले में पुरुष सहकर्मियों के साथ बराबरी से पर है। कृषि एवं संबंधित क्षेत्रों में कुल महिला श्रमिकों को अधिकतम नवासी फीसदी रोजगार दिया गया है। आज के लिए इतना ही करके अंत करता हूँ। धन्यवाद।